नमस्कार दोस्तों, आज किस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ Axigo App से train का ticket कैसे book कर सकते हैं इस वीडियो में आपको step by step पर उपर explain करके बताऊंगा कैसे आप अपने mobile phone से Axigo App से train का ticket book करेंगे बस आपको वीडियो को शुरू से लेकर अंतक देखना होगा तब समझ में आएगा वीडियो सुरू करने से पहले आप से एक छोटी से request है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो please मेरे चैनल को subscribe कर लिजिए 24 अपन कर लेंगे जैसे अपर open करेंगे open करने बाद आपके सामने इस तरह से आप इंटरफेस देखनी कह बिलेगा इस पिलेगे, Continue बस क्या करेंगे, Continue पे क्लिक कर देंगे, जैसे यहाँपे Continue पे क्लिक करने बाद आपके सामने फिर आपको देखनी मिलेगा, इंटर मुवाइल नमबर निए, अपना अपना मॉवाल नमबर शाई साही H Subscribe करने का आपको नीचे यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका OTP यहाँ पर आपका फिर से क्लिक कर देंगे जैसे यहां पर आपके सामने इस तरह से देखनी मिलेगा उसके बाद यहां से आपका मेंन काम से आपका सिर्ट हओत है हुआאן इसरे का नाम है पिऩिए आपका नेम आज आगए सक्षयार से आपको आग آپस कैना च्थी आल में यहां पर फॉर्म ज्कूरब क्ठियर और कहा तक जाना चाय proven it तो यहां पर क्या करेंगे इस टू में किलिक करेंगे तू में किलिक करने बाद जैसे मैं कोलकाता जाना चाता हूँ जैसे मैं कोलकाता टाइप करता हूँ कोलकाता लिखा हूँ तो यहां पर कोलकाता के जो स्टेशन है स्टेशन का नाम आ गया जैसे हावरा स्टेशन स्टेश क्टीप करना चाहते हैं जैसे कठीहार से मैं क्टेट में जाना झाहते है तो यहां पर आपको देखने मिलगा अग्ष्ट सब्टमबर अक्टूबर करने बदेंगे जैसे काठियरस कोलकाता और 25 जानता को 25 अगस्त को यहाँ पर नीचे सर्च train से क्लिक करकेंगे जैसे आंप इस सर्च ट्रेंग पर देखंगे तो सब्सक्राइब देखने त्रेंगे जो कि आपको ट्रेन का नाम देखने बूलिगा JBN Kolkata Express यानि Jogbany Kolkata Express है यहां देखनी की पिलता है उस में हम देखनी मिलेगा Slipper, 3 AC जो Q hippocator Chancetouch candle रहागा तो यहां पिलेखने मालिखनी मिलेगा ABL मतलब होथा इनका ISLipper ask SWounty First Class равно 3 AC में एनका 3 SE inหuse 3 AC में अन tv गारी का नाम देखनी मिलेगा अगर इस गारी में नहीं जाना हुआ, अगर आपको जाने का मन्न है, तो आप नहीं देखेंगे, नीचे भी आपका गारी का आ जागा, जैसे हम देखेंगे, कठियार हावर एक्सप्रेस, उसके बात यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर सिलीपर है, तो इसका एवेलेवल सीट लगबग यहाँ पर 102 सीट यहाँ पर अवेलेवल, यानि कंफर्म है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपको दिखाव रहेगा, यहाँ पर मतलब होता कि आपका सीट कंफर्म है, अगर यहाँ पर आपको एवेलेवल रहेगा, तब ही आप सीट को बूक करेंगे, अगर करना है जैसे मैं है slipper में click करूँगा click करणा उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पर देखेंगे तर सड़ यानि 25 अगस्ट यानि 35 अगस्ट को जो है यानी इगारी आपके आपको आपशन आज गहां पर देखेंगे उसका किराया जो है लगबग टूहंडट सिस् फ्लेब ऐस पर गौर्बंफ आइड यानि आपको क्या करेंगे यहां पर फोब यहां-पर आप जाना चाहते हैं जिसका भी टिक्क्ट बनाना यहां पर आपने लिए अपना नाम लेगा बद्ध लेना चाहते हैं जो भी सीट लेना चाहते हैं जैसे मैं यहाँ पर नीचे देखनी मिलेगा एक प्रेवल बस क्या करेंगे add travel में click करेंगे जैसे यहाँ पे add travel में click करेंगे तो यहाँ पे आपका एक passenger add हो गिया अगर और भी आप passenger को आपका add करना चाहता है मतलब एक साथ में दो ticket या तीन ticket बना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको देखने हुए लगा add new travel बस क्या करेंगे add new travel पे click करेंगे फिर से यहाँ पे क्या करेंगे अपना दुसरा passenger को यहाँ पे add कर सकते हैं यानि password create नहीं किया, यानि अपना account नहीं बनाया IRCTC में, तो आपको वीडियो के description box में एक link मिल जाएगा, वहाँ से click करके जान सकते हैं कैसे आप अपना account create करेंगा IRCTC में, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पर अपना IRCTC का user ID होता है, यहाँ पर अपना IRCTC का user ID fill up करने के बाद, आपको scroll down करके तो नीचे आएंगे, जैसे आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद, यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, आपका mobile number यहाँ पर automatic यहाँ पर fill up रहता है, यहाँ पर mobile number fill up करने के बाद, उसके बाद guys आपको करना है क्या कि यहाँ पर आपका email ID यहाँ पर आपको fill up करना, यहाँ पर आपको क्या करेंगे, इस जगर आपको click करेंगे, और उसको क्या करना पूरा को मैं पर आपको clear कर देंगे, additional preference यानि आपको देखनी मिलेगा do you want to take travel insurance यानि अगर आप अपना जिसे सफर करते समय अगर आप अपना insurance करना चाते हैं पर ticket का insurance करना चाते हैं तो यहाँ पर आप क्या करेंगे इस box में click करेंगे तो यह जरूरी नहीं है करना होगा एक्स्ट्रा अगर आप इस पर click करते हैं यहाँ पर click करेंगे जब भी आप ticket को cancel करेंगे cancel करने बाद आपका जो भी यहाँ पर आप जितना भी चार्ज दिए आपका ticket का 265 रुपीज है तो आपको 265 रुपीज आपको refund आ जाएगा यहाँ पर आपको चार्ज देना होगा आपको 50 रुपीज पर पर सन याँ आपको देना परता चार्ज तो यहाँ मैं यहाँ पर click कर दोगा तो यहाँ पर इसका पर किराया है यहाँ पर लगवाद 50 रुपीज है एड़ हो जाएगा तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे क्लिक करने बाद आपको क्या करना स्क्राइब करके नीचे आएंगे जैसे आपको नीचे आएंगे नीचे आने बाद यहां पे आपको देखनी मिलेगा प्रोसीड टूपे बस क्या करेंगे प्रोसीड टूपे में आप क्लिक करने जैसे आपको क्लिक करने बा देखने मिलेगा उसके बाद यहां पे आप किसके ठूर अपना पेट करना जाते हैं यहां पे आपको क्लिक करेंगे तो यहां पर क्या करेंगे अपना ATM काड करना जीए से नेट बैंकिंग यहाँ पर क्या करेंगे है उसके बाद आपके सामने इस तरहा पर इंटरफेस देखने पी रहेंगो तो यहाँ पर यहां तो चलिए मैं अपना यूजर आदी ऑंपर पास्वार्ट कर लेता हूँ यहां पर यूजर आड़ी और यहां पना पास्वर्ट सही-साई यहां पर आपका ऊटीपी ने बस क्या करेंगे चलिए में इंट्रफेस देखनी बार यहाँ करेंगे को यहाँ प्रटेपी को करना ऍट्वर करने के और नहीं करना जैसे आपना ATM card को through कटांगे तो आपको refresh नहीं करना loading लेने बाद आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखनी पिलेगा यहाँ पे क्या करना यहाँ पे अपना user ID जो आपने fill up किया था IRCTC का उसी का password जो बनाए होंगे आप यहाँ पे क्या करने अपना password आपके सामने इस तरह से इंटरफेस देखनी मिलेगा उसके पाइस आपको यहाँ पर क्या करना आपको अगर इस तरह से option आगा तो बस क्या करेंगे note-nought पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको allow करने का एक option है बस क्या करेंगे allow पर click करेंगे allow पर click करेंगे यहां पर कुछ second loading लेगा उसके बाद यहां पर जोगा आपका इस तरह से घर बैठे आसानी से अपने mobile phone से अपना टिकट को बुक कर सकते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगे अपना टिकट को कैसे cancel करना एकसी गो एप से तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर इस तरह का helpful जांकारी और लेना चाहते हैं चैनल को जिरू से जरू सब्सक्राइब करें अगर आपको कुछ पूछना कुछ क्वारी से तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं जैहिन जै भारत